अमेरिका ने अपनी दादागिरी दिखाते हुए भारत की एक कमपनी के खिलाफ बड़ा एक्शन लिया है अमेरिका इस कदम से भारत को भी चेतावनी देने की कोशिश कर रहा है अमेरिका अपने फायदे के लिए चाहता है कि भारत उसके दुश्मनों से कोई संबंध ना रखे फिर चाहे इससे भारत को भले ही नुकसान हो जाए अमेरिका ने कहा है कि उसने कई कमपनियों को ईरान के साथ व्यापारिक संबंध रखने के लिए प्रतिबंधित कर दिया है जिसमें से एक भारतीय कमपनी भी शामिल है हैरानी की बात देखिये कि अमेरिका भारत के दुश्मन पाकिस्तान को तो लड़ाकू विमानों के रख रखाव के लिए करोडों रुपए दे रहा है वो भी ये जानते हुए कि पाकिस्तान उन पैसों का इस्तमाल भारत के खिलाफ आतंकवादी गती विधियों के लिए करता है लेकिन जब कोई भारत की एक कमपनी इरान के साथ पेटरोलियम बिकरी के लिए जुड़ती है तो अमेरिका को इस पर गुस्सा आ जाता है ये पूरा मामला क्या है और कैसे अमेरिका ने भारतिय कमपनी के खिलाफ प्रतिबंध लगा कर खुद अपने ही पैरों पर कुलहडी मारी है वो इस वीडियो में बताएंगे दरसल अमेरिका चाहता है कि दुनिया के सभी देश उसकी बात माने जो देश अमेरिका के हितों में बाधा बनते हैं अमेरिका उनके खिलाफ एक्शन लेता है उन पर प्रतिबंध लगा देता है अमेरिका ने रूस और इरान के साथ यही किया अमेरिका ने रूस और इरान दोनों के खिलाफ प्रतिबंध लगाए हुए हैं अमेरिका दुनिया पर भी दबाव डालता है कि वो रूस और इरान से संबंध ना रखे कई देश अमेरिका की बात मान जाते हैं लेकिन भारत अमेरिका के दबाव से नहीं डरता, अमेरिका की रूस और इरान से भले ही दुश्मनी हो, लेकिन भारत के इन दोनों ही देशों के साथ एतिहासिक संबंध हैं। इन ही कमपनियों में एक भारतीय कमपनी भी शामिल बताई जा रही है। उसके दुश्मनों से कोई संबंध न रखे जबकि वो खुले आम भारत के दुश्मन की मदद कर रहा है और उसे सही भी बता रहा है। झालाओ था रहा है। झालाओ यालाओ